आज का जो हमारा टॉपिक है वो है राजस्थान का एकीकरण, Integration of Rajasthan. Rajasthan GK का सबसे जोरदार टॉपिक है ये। अब जब देश आज़ाद हो गया तो आज़ादी से पहले अपने यहाँ पे दो भारत थे। एक भारत को बोलते थे ब्रिटिश भारत तथा दूसरे भारत को बोलते थे देसी रियासतें। आज़ादी से पहले अपने यहाँ पे पाँच सौ पैंसठ देसी रियासतें थी तथा उसमें से राजस्थान में थी जो उन्नीस रियासतें थी जो राजस्थान के अंदर थी। उसमें से तीन ठिकाने थे, नीमराणा, कुशलगढ़ तथा लावा। अब जब 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश आज़ाद हो गया तो अंग्रेजों ने कहा हम अपने देश वापस जाएंगे। तो हमारे राजाओं ने कहा हम अपनी जो संधि थी उसका क्या होगा? तो अंग्रेजों ने कहा संधि खत्म। जब पहले संधि हुआ करती थी तो संधि के अंदर एक चीज़ लिखते थे कि भाई ब्रिटेन नाम का कोई देश है जो जोधपुर नाम के कोई देश का दोस्त बन गया है। अब यदि जोधपुर नाम का कोई देश किसी और देश के साथ दोस्त बनना चाहता है तो ब्रिटेन से पूछ के बनेगा। भले वो बाड़मेर का दोस्त बनेगा तो भी वो ब्रिटेन से पूछेगा, करौली का दोस्त बनेगा तो भी वो ब्रिटेन से पूछेगा। मान लो करौली नाम का कोई देश है, ब्रिटेन के साथ उसकी संधि है, अगर करौली भरतपुर का दोस्त बनना चाहता है तो ब्रिटेन से पूछेगा। अब जब नए आदमी से बात करते थे तो अंग्रेज डरते थे कि भाई कहीं बात करके हमको निकालना दे, एकजुट हो जाए ये सारे बात करते दोस्ती कर करके तो हमको निकालने, इसलिए वो पहले से मना कर देते भाई अपने पड़ोस वालों से दूर ही रहो, अच्छे नहीं वो बहुत ही बुरे हैं। मान लो हम जोधपुर वाले किसी को दोस्त बनाना चाहते हैं, जैसलमेर वाले किसी को दोस्त बनाना चाहते हैं, करौली वाले दोस्त बनाना चाहते हैं, अंग्रेज बोलते थे क्या करो अपने दोस्ती दो की खूब है, ज़्यादा दोस्त नहीं बनाने। तो अब राजाओं ने कहा अब हमारी दोस्ती का क्या हुआ? तो अंग्रेजों ने कहा हमारी दोस्ती अब खत्म हो गई है, अब दो नए देश बन गए हैं, भारत और पाकिस्तान। अंग्रेजों ने रियासतों को कहा कि अब अपनी मर्जी आए तो भारत में मिल जाओ, आपकी मर्जी आए तो पाकिस्तान में मिल जाओ, और आपकी मर्जी आए तो आज़ाद रह जाओ। अब ऐसा तो कोई कौन होगा जो शामिल होना चाहेगा किसी के अंदर। सबने कहा हम सब आज़ाद हैं, सब अपने अपने देश। शाहपुरा बिल्कुल दस किलोमीटर में था, उसने भी कहा मैं भी देश, जोधपुर अलग देश, जैसलमेर अलग देश, करौली एक अलग देश। यदि ऐसी स्थिति होती तो भारत का नक्शा कुछ और ही होता। आज कश्मीर अलग देश होता, राजस्थान अलग देश होता, और ऐसे कई देश होते और भारत के अनेक टुकड़े हो जाते। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन एक ही निकाला, वल्लभ भाई पटेल ने अपना दिमाग लगाया और एक सॉल्यूशन निकाला। उन्होंने बोला भाइयों ज़्यादा राजी मत हो, सभी देश नहीं बनेंगे, केवल वही देश बनेंगे जिनकी जनसंख्या है वो दस लाख से ज़्यादा हो तथा उस जिनकी आय एक करोड़ से ज़्यादा हो, वो ही सिर्फ देश बन सकते हैं। तो इस लॉजिक को फुलफिल करने वाले अपने राजस्थान के अंदर सिर्फ चार रियासतें थी, एक बीकानेर रियासत, एक जयपुर रियासत, एक जोधपुर रियासत तथा एक थी उदयपुर रियासत। ये इन चारों की जो आय थी वो दस लाख, जनसंख्या थी वो दस लाख से ज़्यादा थी तथा आय थी वो एक करोड़ से ज़्यादा थी। अब कौन सी रियासत कैसे मिलेगी उन सबको देखने के लिए एक रियासती विभाग की स्थापना की गई थी। पाँच जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर एक रियासती विभाग की स्थापना की गई थी। कब की गई थी? पाँच जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को रियासती विभाग की स्थापना की गई।
इस रियासती विभाग के जो अध्यक्ष थे वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब थे और सचिव थे वो वीपी मेनन थे। और जब ekkikarn स्टार्ट हुआ था उस वक्त इंग्लैंड का जो प्रधानमंत्री था वो था एटली। इस एटली को आप इस ए के ekkikarn के ए के थ्रू याद रख सकते हैं, ए से एटली। जो वाइसराय था वो था लॉर्ड माउंटबेटन। अब क्या हुआ, इन चारों के अलावा और जितनी भी रियासतें थी वो इस लॉजिक को फुलफिल नहीं कर, कर आ, मतलब फुलफिल नहीं कर सकती थी। तो अब सबने अपना अपना दिमाग लगाया। मेवाड़ के राजा था एक भूपाल सिंह नाम, भूपाल सिंह नाम से। उसने सोचा कि अब अपने तो जनसंख्या है जो दस लाख से ज़्यादा है नहीं, आय एक करोड़ से ज़्यादा है नहीं। उसने कहा मैं जो है मेवाड़, गुजरात, मालवा इन तीनों को मिला के एक अलग से देश बनाऊंगा जिसका नाम होगा राजस्थान यूनियन। इसने सबको इकट्ठा किया, उदयपुर में एक सम्मेलन भी बुलाया और बोला भाई हम अलग अपना अलग से देश बनाएंगे जिसका नाम होगा राजस्थान यूनियन। सबने बोला हाँ भाई पक्का अलग से देश बनाएंगे। फिर किसी ने पूछा कि इस राजस्थान यूनियन का राष्ट्रपति कौन होगा, तो भूपाल सिंह बोला मैं होऊंगा, और तो कौन होगा, मैं बना रहा हूँ तो मैं ही राष्ट्रपति होऊंगा, मैं ही सब कुछ संभालूंगा, इसकी सत्ता मेरे पास ही रहेगी। अब बाकी दूसरे गुजरात वाले, मालवा वाले बोले भाई तू ज़्यादा कोई फूटो थोड़ी है, फेयर एंड लवली तो अकेले ही नहीं लगाता है, हम भी लगाते हैं, हम भी अपना अलग से देश बना सकते हैं। तो आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन से राजा ने अलग से राजस्थान यूनियन बनाने की कोशिश की? महाराजा मेवाड़ के महाराजा भूपाल सिंह ने। अब ऐसे कैसे एक और राजा थे कोटा के राजा भीम सिंह, उन्होंने भी बोला भाई हमारे तो पार पड़ना है नहीं, दस लाख से ज़्यादा है नहीं, एक करोड़ से ज़्यादा है नहीं। तो उसने कोटा, बूंदी और झालावाड़ा इन तीनों को मिला के बोला भाई हम हाड़ौती देश बनाएंगे अलग से, क्योंकि इन इन तीनों को बोलते थे हाड़ौती क्षेत्र, तो बोला कि हम अलग से हाड़ौती देश बनाएंगे। फिर वही बात बोला राष्ट्रपति कौन बनेगा, पूरी सत्ता किसके पास होगी, तो कोटा के राजा ने बोला भीम सिंह ने मेरे पास होगी। तो इस प्रकार ये भी सफल नहीं हो पाए। ऐसा कैसे डूंगरपुर के राजा थे लक्ष्मण सिंह, उन्होंने कहा मैं डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ इन तीनों को मिला के वागड़ देश बनाऊंगा। इन तीनों को वागड़ बोलते थे इस क्षेत्र को, बोला हम वागड़ देश अलग से बनाएंगे, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ को मिला के। तो आपसे पूछा जा सकता है कि वागड़ देश किसने बनाने की कोशिश की थी, तो लक्ष्मण सिंह ने। अब ekkikarn, ekkikarn को जो हुआ था वो टोटल सात चरणों में हुआ था। सबसे पहले उन चरणों के नाम याद करते हैं।
नाम याद करने से पहले हम देखते हैं ekkikarn जो है शुरुआत हुई है वो इस साइड से हुई है तथा ई के शेप में ये बने हैं सारे साथ के साथ। तो उससे सबसे पहले जो ekkikarn हुआ था वो था यहाँ का, इस वाले पार्ट का, इसको बोलते हैं मत्स्य संघ। पहले जो ekkikarn हुआ था उसका जो चरण था उसका था नाम था, उसका नाम था मत्स्य संघ। दूसरा था वो था यहाँ से पूर्वी राजस्थान, ये पूर्व की साइड में है तो इसलिए इसको बोल दिया पूर्वी राजस्थान संघ। तो दूसरे चरण का जो नाम था वो क्या था? पूर्वी राजस्थान संघ। तीसरा जो चरण था उसके अंदर था उदयपुर मिली थी सिर्फ, उदयपुर या मेवाड़, जिसको पहले मेवाड़ बोलते थे। तो इसके पूर्व राजस्थान के अंदर मेवाड़ को मिला दिया गया, तो इसको बोलते हैं फिर मिलन को बोलते हैं संयुक्त, तो हो गया ये संयुक्त पूर्वी राजस्थान संघ। तो तीसरे चरण का जो नाम रखा गया था वो था संयुक्त पूर्वी राजस्थान संघ। क्या था? संयुक्त पूर्वी राजस्थान संघ। अब जो चौथा था इसके अंदर बड़ी बड़ी रियासतें जोधपुर, बीकानेर, जयपुर, तो ये बड़ी बड़ी रियासतें मिली थी, तो इसको बोलते हैं वृद्ध, मतलब बड़ा। तो बड़ी बड़ी रियासतें मिलने के कारण इसको बोलते हैं वृद्ध राजस्थान। चतुर्थ को बोलते हैं वृद्ध राजस्थान संघ। पांचवे के अंदर कुछ नहीं किया गया था, वृद्ध राजस्थान संघ और मत्स्य संघ दोनों को मिला दिया गया, तो उसको बोलते हैं संयुक्त वृद्ध राजस्थान संघ। पांचवे का नाम था संयुक्त वृद्ध राजस्थान संघ। छठे का नाम सिर्फ राजस्थान संघ था तथा सातवें का था राजस्थान, या इसको आधुनिक राजस्थान भी बोलते हैं। अब हम देखते हैं कि ये मत्स्य संघ, पूर्वी राजस्थान संघ तथा संयुक्त पूर्वी राजस्थान संघ, इन तीनों को 1948 के अंदर बनाया गया था। कब बनाया गया था? 1948 के अंदर। अब जो वृद्ध राजस्थान था, संयुक्त वृद्ध राजस्थान संघ था, उसको उन्नीस सौ उनपचास के अंदर बनाया गया था। तो आपको याद रखने पड़ेंगे इनके सन भी। उसके बाद संयुक्त राजस्थान संघ को बनाया गया तो 1950 के अंदर तथा राजस्थान बना था 1956 के अंदर। अब सबसे पहले लेते हैं मत्स्य संघ। प्रथम चरण, प्रथम चरण का क्या नाम था? मत्स्य संघ। और जो ekkikarn था उसकी जो शुरुआत हुई थी वो तो 18 मार्च 1948 के अंदर हुई थी। जो प्रथम चरण था वो कब हुआ था? 18 मार्च 1948 के अंदर। इसके अंदर चार रियासतें मिली थी। पहली थी अलवर, दूसरी थी भरतपुर, तीसरी थी धौलपुर तथा चौथी थी करौली। कौन कौन सी थी? अलवर, भरतपुर, धौलपुर तथा करौली। इन चारों को आप A B C D, A से होता है अलवर, बी से होता है भरतपुर, सी से है करौली तथा डी से धौलपुर, इनके द्वारा भी याद रख सकते हैं। तथा इसके अंदर जब अलवर मिला तो इसके अंदर एक ठिकाना था नीमराणा, जो अलवर के अंदर था, तो ये ऑटोमेटिकली मिल गया। तो कौन सा एक ठिकाना मिला था प्रथम चरण के अंदर? नीमराणा, तो एक ठिकाना था वो मिल गया।
अब सब राजाओं ने अपने अपने देश मत्स्य संघ में मिलाने स्टार्ट किए। तो राजाओं को भी लॉलीपॉप देना जरूरी था, वरना कोई राजा अपने देश को दूसरे देश में क्यों मिलाना चाहेगा। मान लो भाई कोई श्रीलंका एक छोटा सा देश है, अपने जाके श्रीलंका को कहे कि भाई साहब आपका देश इतना छोटा है कि हमारा मानचित्र खरीदे तो आपका देश तो फ्री में आ जाता है। आज श्रीलंका को भारत में मिला ले तो श्रीलंका राजी हो जाएगा क्या? नहीं होगा। भले ही कितना सा छोटा क्यों ना हो, भले ही कितना गरीब क्यों ना हो, वो राजी नहीं होगा। तो ये कहिए इनके साथ भी हुआ, भले ही कितने ही छोटे क्यों नहीं थे, इनको भी तो लॉलीपॉप देने जरूरी थे। तो धौलपुर के राजा था एक उदय भान सिंह। तो धौलपुर के राजा को क्या बनाया गया था? राज प्रमुख। इनको ये लॉलीपॉप दे दे कि आप हो राज प्रमुख बन गए हो। तो उदय भान सिंह को क्या बनाया गया था? धौलपुर के शासक को राज प्रमुख। अब दूसरे बोले करौली वाले हमको भी तो कुछ बनाओ, तो इनको भी लॉलीपॉप दिया कि आप हो उप राज प्रमुख, यानी गणेश पाल वासुदेव यहाँ के जो शासक थे उनको बनाया गया था करौली के उप राज प्रमुख बनाया गया। अब भरतपुर वाले बोले हमको भी तो कुछ बनाओ, तो बोले कि हमारे मत्स्य संघ का जो उद्घाटन है वो भरतपुर के अंदर करेंगे। तो मत्स्य संघ का जो उद्घाटन था वो भरतपुर के अंदर लोहागढ़ दुर्ग के अंदर किया गया था। अब अलवर वाले, अब जो इसकी राजधानी थी वो थी अलवर, क्योंकि अलवर सबसे बड़ा था और इसी वजह से यहाँ की जो राजधानी बनेगी थी अलवर। यहाँ का जो राजप्रमुख वो अलवर के महारावल को ही बनाना था, लेकिन जो अलवर के महारावल थे महाराजा तेज सिंह, महाराजा तेज सिंह, तो महाराजा तेज सिंह ने महात्मा गांधी के हत्यारे थे नाथूराम गोडसे, उनके साथे परचूरे, तो इनको शरण दे दी थी। यहाँ इनके जो थे एन बी खरे नाम के कोई दीवान थे, उन्होंने इनको शरण दे दी थी, इन वजह से इनको दिल्ली में बुलाया गया था। तो ये बन नहीं सके थे तेज सिंह यहाँ के राज प्रमुख। तो किनको बनाया गया था बाद में? उदय भान सिंह को बनाया गया था। अब उद्घाटन, अब जो मत्स्य संघ का उद्घाटन था इसके लिए नेहरू जी ने एक फोन करके एन वी गाडगिल, नरहरि विष्णु गाडगिल, इनको भेजा था कि आप जा के फीता काट के आओ मत्स्य संघ का। अब जो नामकरण था इनका, जो नामकरण किया गया था वो थे के एम मुंशी। के एम मुंशी, मत्स्य संघ के म से आप एम मुंशी याद रख सकते हो कि इनका जो नामकरण दिया गया था वो किन्होंने दिया था? के एम मुंशी जी ने दिया गया था। अब यहाँ के जो प्रधानमंत्री थे उनको बनाए गए थे, अलवर के थे वो शोभाराम कुमावत, उनको इनका प्रधानमंत्री बनाया गया था। तो यहाँ के जो प्रधानमंत्री थे कौन थे? शोभाराम कुमावत, जो अलवर से थे। अब पढ़ते हैं दूसरा चरण। दूसरे चरण का जो नाम है वो है पूर्वी राजस्थान। क्या नाम है इसका? पूर्वी राजस्थान। अब इस पूर्वी राजस्थान को अंदर आपको एक लाइन याद रखनी है, वो लाइन ये है, पहले चरण के सात दिन बाद नौ रियासतें मिली। पहले चरण के सात दिन बाद नौ रियासतें मिली। इस लाइन को आपको अच्छे से याद करना है। पहला चरण हुआ था वो 18 मार्च को हुआ था, तो उसके सात दिन बाद यानी कि 25 मार्च 1948 को जो था दूसरा चरण इसकी स्थापना की थी, दूसरे चरण की शुरुआत की गई थी। तो पहले चरण के सात दिन बाद यानी 25 मार्च को दूसरा चरण हुआ। कितनी रियासतें मिली? नौ रियासतें, यानी कि सबसे ज़्यादा दूसरे चरण के अंदर रियासतें मिली थी, नौ रियासतें। तो दूसरे चरण के अंदर नौ रियासतें मिली। ये नौ रियासतें कौन कौन सी वो देखते हैं। पहली थी बूंदी, कोटा तथा झालावाड़ा। ये तीनों थी ये हड़ौती वाली, तीन जो हड़ौती देश बनाने वाली थी। तो कोटा, बूंदी और झालावाड़ा। तीन थी वागड़ देश बनाने वाली, डूंगरपुर, बांसवाड़ा तथा प्रतापगढ़। डूंगरपुर, बांसवाड़ा तथा प्रतापगढ़, ये थी वागड़। राजस्थान की एकमात्र मुस्लिम रियासत टोंक, ये थी सातवीं। एक था किशनगढ़ तथा एक था शाहपुरा। इन दोनों को नॉन सेलुलर स्टेट कहा जाता है, इनको तोपों की सलामी नहीं दी जाती थी। तो टोटल नौ रियासतें मिली थी। कौन कौन सी वापस देखते हैं। कोटा, बूंदी और झालावाड़, तीन तो हाड़ौती वाली, तीन वागड़ वाली, डूंगरपुर, बांसवाड़ा तथा प्रतापगढ़, इनको वागड़ बोला बोला जाता था। तो एक थी कोटा एकमात्र मुस्लिम रियासत तथा एक थी किशनगढ़ तथा शाहपुर, ये नॉन सेलुलर स्टेट, इनको तोपों की सलामी नहीं दी जाती थी। अब लावा, अब जब कोटा सॉरी टोंक मिला तो इसके अंदर लावा, लावा ठिकाना जो था तो वो अपने आप ऑटोमेटिकली मिल गया टोंक के अंदर। तथा एक था कुशलगढ़ ठिकाना, वो बांसवाड़ा के अंदर था, तो जब बांसवाड़ा मिला था कुशलगढ़ अपने आप इसके अंदर मिल गया। तो दूसरे चरण के अंदर दो ठिकाने मिले थे, पहले चरण के अंदर एक ठिकाना मिला था, तो दूसरे के अंदर लावा तथा कुशलगढ़ दो ठिकाने मिले थे। अब इसकी जो राजधानी कोटा सबसे अच्छा था, बड़ा था, तो कोटा को इसकी राजधानी बनाया गया। और इसका जो उद्घाटन किया था सेकंड द्वितीय चरण का, वो भी कहाँ पे किया गया था? कोटा के अंदर किया गया था। अब जो ये नौ रियासतें हैं इनको आप याद रखने के लिए शॉर्ट ट्रिक भी है जिसके द्वारा आप इसको याद रख सकते हैं। इस शॉर्ट ट्रिक के द्वारा भी आप नहीं तो ऐसे हाड़ौती वागड़ एक एक मुस्लिम रियासत तथा दो नॉन दो नॉन सेलुलर स्टेट के द्वारा भी याद रख सकते हैं, नहीं तो आप इस शॉर्ट ट्रिक के द्वारा भी याद रख सकते हैं। शॉर्ट ट्रिक जो है वो है बाबू बा से है बाबू की झाड़ू को परसाटो। क्या है शॉर्ट ट्रिक? बाबू की झाड़ू को परसाटो। बा से बांसवाड़ा है, बू से है जो बूंदी, की से किशनगढ़, जा से झाड़ावाड़ा झालावाड़ा, डू से डूंगरपुर, को से कोटा, प्रो से प्रतापगढ़, शाहपुरा तथा टोंक। तो इस शॉर्ट ट्रिक के द्वारा भी आप याद रख सकते हैं नौ की नौ रियासतों को, और ऐसे रखना चाहे तो ऐसे भी याद रख सकते हैं। अब इसका उद्घाटन गाडगिल साहब आए हुए थे यहाँ पे, सात दिन ही हुए थे, तो नेहरू जी ने फ़ोन करके बोला गाडगिल साहब एक और फीता काट के आ जाओ। तो इसका जो भी उद्घाटन किया था वो भी गाडगिल साहब ने किया था, एन वी गाडगिल ने। जो प्रथम चरण मत्स्य संघ था उसका भी उद्घाटन इन्होंने किया था। तो इन्होंने दो का किया था गाडगिल साहब ने, पहला और दूसरे दोनों का। तो इसका जो उद्घाटन करता कौन थे, थे कौन थे? N V Gadgil.
अब यहाँ का प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री गोकुल लाल आसवा को बनाया गया था यहाँ का प्रधानमंत्री, जो शाहपुरा से थे, गोकुल भाई आसवा आसवा। अब लॉलीपॉप वाली बात, राज प्रमुख किसको बनाया जाए तो कोटा के भीम सिंह बोले मेरे को बनाओ, तो कोटा के राजा को यहाँ का राज प्रमुख बनाया गया था भीम सिंह को। अब बूंदी वाले बोले हमको भी कुछ बनाओ। अब बूंदी के राज प्रमुख थे, उनको बनाया गया उप राज प्रमुख, तो बहादुर सिंह को बनाया गया था उप राज प्रमुख जो बूंदी से थे। अब एक थे डूंगर, डूंगरपुर के थे लक्ष्मण सिंह, तो इनको बनाया गया कनिष्ठ उपराज प्रमुख। तो इन सबको लॉलीपॉप देके चुप कराया गया। अब इसमें एक लाइन याद रखनी है आपको, बांसवाड़ा के जो महारावल थे चंद्रवीर सिंह, इन्होंने अपने विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते हुए करते समय कहा कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ। ये लाइन बहुत अच्छे से याद करनी है, काफ़ी एग्जाम में पूछी भी गई गई है। क्या पूछा गया कि बांसवाड़ा के महारावल चंद्रवीर सिंह ने विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते समय कहा कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ। किसने कहा कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ? महाराजा चंद्रवीर सिंह ने, बांसवाड़ा के थे जो। इनकी बात भी सही थी क्योंकि बांसवाड़ा इससे पहले देश था जो अब मर गया है और किसी और देश में मिल जाएगा तो बांसवाड़ा का कुछ नहीं बचेगा फिर, तो एक तरीके से डेथ वारंट ही हुआ। तो इन्होंने ये बात बोली थी, काफ़ी एग्जाम में पूछा भी गया है, तो आपको ये याद रखनी है। अब कुछ देखते हैं एक्स्ट्रा फैक्ट। जो ये भीम सिंह थे कोटा के राजा, ये अच्छे एक शूटर थे। इनकी एक बेटी थी भुवनेश्वरी कुमारी, भीम सिंह तथा भुवनेश्वरी कुमारी इनकी बेटी थी भुवनेश्वरी कुमारी। इन दोनों को शूटिंग के अंदर अर्जुन अवार्ड भी मिला हुआ है। भीम सिंह कोटा के तथा इनकी बेटी थी भुवनेश्वरी कुमारी, इनको शूटिंग के अंदर अर्जुन अवार्ड मिला हुआ है। राजस्थान के अंदर ऐसी दो जोड़ियां हैं पिता पुत्री की जिनको शूटिंग के अंदर अर्जुन अवार्ड मिला हुआ है। एक तो भीम सिंह तथा भुवनेश्वरी कुमारी, एक थे बीकानेर के राजा करणी सिंह तथा उनकी बेटी थी राजेश्री कुमारी, तो उनको भी शूटिंग के अंदर अर्जुन अवार्ड मिला हुआ है दोनों को। कौन थी? एक तो थे भीम सिंह तथा उनकी बेटी भुवनेश्वरी कुमारी तथा दूसरे थे बीकानेर के राजा करणी सिंह तथा उनकी बेटी थी राजश्री कुमारी, इनको शूटिंग में अवार्ड मिला हुआ है दोनों को। ये तो एक डूंगरपुर के राजा थे लक्ष्मण सिंह, इनकी तो पूरी फैमिली जोरदार थी, खुद भी जोरदार थे। लक्ष्मण सिंह इनके नाम एक रिकॉर्ड है, इन्होंने सबसे ज़्यादा शिकार किए हैं। अफ्रीका के सारे शेर मार दिए थे इन्होंने तो। मतलब कि जब आपने यहाँ भारत के अंदर मतलब शिकार पर रोक लगी तो इन्होंने अफ्रीका में जाके शिकार किए, लगभग नौ सौ निन्यानवे शेर मारे थे। एक शेर मिला नहीं, नहीं तो वो भी मार देते। इनका वहाँ पे लिखा हुआ है अफ्रीका के म्यूजियम में नाम भी लिखा हुआ है वहाँ पे।
इनका एक बेटा था राज राज सिंह नाम से, जो बीसीसीआई के अध्यक्ष भी रह चुके हैं राज सिंह। तो इन राज सिंह थे जो इनको बीसीसीआई के अध्यक्ष थे, तो इन्होंने तेंदुलकर को लेके आए थे, जो अपने क्रिकेट के अंदर 16 साल से पहले किसी को लेते नहीं थे। तो राज सिंह ने तेंदुलकर को 15 साल का और 9 महीने का था तब तेंदुलकर को इन्होंने लिया था। तो इनके पास काफ़ी पावर थी। और एक शॉट हम सुनते हैं, स्वीप स्वीप शॉट, कमेंट्री के अंदर सुनते होंगे अपन, तो स्वीप शॉट को डूंगरपुर शॉट भी बोलते हैं। तो इंग्लैंड के अंदर वो डूंगरपुर शॉट बोलते हैं, वो इनके कारण ही रखा गया था उनका नाम। अब लेते हैं तीसरा चरण। तीसरे चरण का जो नाम था वो संयुक्त पूर्वी राजस्थान था। जो मेवाड़ के तो राजा थे भूपाल सिंह, ये जो दूसरा चरण हुआ था पूर्व राजस्थान संघ, इसमें मिलना नहीं चाहते थे, इन्होंने मिलने से मना कर दिया था। तो इनके विरोध में माणिक्यलाल वर्मा जी ने और काफ़ी जनों ने इनको समझाने की कोशिश की, लेकिन माने नहीं थे, क्योंकि और इनके जो जनता थी यहाँ की जो वो भी इनके विरोध में उतर आई थी। तो उससे बचने के लिए जो भूपाल सिंह थे, इन्होंने 23 मार्च 1948 को वीपी मेनन के साथ गए और वीपी मेनन साहब के पास जाके बोले कि मेरी तीन शर्तें हैं, वो पूरी कर दो और मैं इस जो संघ बना था पूरे राजस्थान संघ उसके अंदर मिलने के लिए तैयार हो जाऊंगा। तो तीन शर्तों में पहली शर्त थी कि इनका जो राज प्रमुख होगा संयुक्त या तीसरा संयुक्त पूर्व राजस्थान संघ का, इनका जो राज प्रमुख होगा वो भूपाल सिंह तथा इनका जो वंश होगा उनको ही बनाया जाएगा, यानी कि यहाँ का जो प्रमुख राज प्रमुख का पद होगा वंशानुगत कर दिया जाना चाहिए। दूसरी शर्त थी कि उदयपुर को राजधानी बनानी चाहिए, तो दूसरी शर्त थी उदयपुर को राजधानी बनाई जाए। तीसरी इनकी जो शर्त थी कि इनको 20 लाख रुपए हर साल मिलने चाहिए प्रीवी पर्स के रूप में। तो ये तीन शर्तें रखी गई, तीन शर्तें मान ली गई थी। तो पहली शर्त थी कि वंशानुगत, उनकी जगह इनको आजीवन, मतलब जब तक भूपाल सिंह जीवित रहे तब तक ये संयुक्त राजस्थान संघ के क्या थे, राज प्रमुख रहे, तो इनको बनाया गया था। तो तीनों शर्तों को मान लिया, बाद में उदयपुर इसके अंदर मिल गया। तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो 18 अप्रैल 1948 को हुई थी, ये आपको याद रखना है। स्थापना कब हुई? 18 अप्रैल 1948 को। इसकी राजधानी वही भूपाल सिंह के कहने पे उदयपुर को रखा गया था। इसमें रियासतें तो कोई मिली नहीं थी, पूरे राजस्थान में जो मिली हुई थी तथा उसमें सिर्फ मेवाड़ यानी उदयपुर मिल गया था। और उद्घाटन करता खुद नेहरू जी आए थे। उद्घाटन करने के लिए कौन आए थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। प्रधानमंत्री, अब प्रधानमंत्री यहाँ के थे वो थे माणिक्यलाल वर्मा, जो बन, अच्छे नेता थे तो उनको बनाया गया। पंछीड़ा भी अच्छा गाते थे तो माणिक्यलाल वर्मा जी को यहाँ का प्रधानमंत्री बनाया गया। अब राज प्रमुख, जो राज प्रमुख थे वो खुद भूपाल सिंह बने तथा अब जो पहले थे संयुक्त राजस्थान, जो पूरे राजस्थान संघ था, उनके जो राज प्रमुख थे भीम सिंह, उनको उप राज प्रमुख बना के लॉलीपॉप दी गई है। तथा तो उपराज प्रमुख कौन हो गए? भीम सिंह। तो ये था तीसरा चरण। अब लेते हैं चौथा चरण। चौथा चरण का जो नाम है वो है वृद्ध राजस्थान। क्या है नाम इसका? वृद्ध राजस्थान, चौथा चरण। हमने देखा कि ऑलमोस्ट सारी रियासतें मिल गई थी। अब बाकी थी जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर तथा जयपुर। एक थी सिरोही। सिरोही को तो वो गुजरात के अंदर या बम्बई के अंदर मिला लिया गया था। तो अब पीछे चार बची थी, जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर तथा जयपुर। अब इन चारों में से जो बीकानेर के थे सादुल सिंह तथा जोधपुर के थे हनुमंत सिंह, ये दोनों थे वो पाकिस्तान के अंदर मिलना चाहते थे, क्योंकि जो पाकिस्तान के थे मोहम्मद अली जिन्ना थे, वो उनको अच्छी सुविधाएं दे रहे थे, तो ये दोनों ने पाकिस्तान के अंदर मिलने का निश्चय कर लिया था। तो वीपी मेनन जो थे इन्होंने विरोध किया इनका दोनों का तथा इन दोनों को किसी तरह से मनाया तथा जो संयुक्त राजस्थान संघ था उदयपुर से मिलकर बना था उसके अंदर इन दोनों को मिलने के लिए कहा, तो इन दोनों ने राजी किया तथा उन दोनों को राजी करने के बाद संयुक्त राजस्थान में मिलने का निश्चय कर लिया इन दोनों ने, सादुल सिंह बीकानेर के तथा जोधपुर के हनुमंत सिंह ने। अब जयपुर, जयपुर के उस वक्त राजा थे मानसिंह, मानसिंह द्वितीय। तो इन्होंने दो शर्त रखी कि दो शर्तें मेरी मान लो, मैं भी राजी हो जाऊंगा इस संयुक्त राजस्थान में मिलने के लिए। इनकी दो शर्तें थी। पहली शर्त तो थी कि मेरे मेरे को जो यहाँ का वृद्ध राजस्थान का वंशानुगत राज प्रमुख बनाया जाए, तथा दूसरी शर्त थी कि जयपुर को राजधानी बनाया जाए। इन दोनों शर्तों को मान लिया गया, बाद में ये भी राजी हो गए। इस तरह सभी राजी हो गए तथा चौथे चरण का स्टार्टिंग हुआ। चौथे चरण के अंदर सभी बड़ी बड़ी जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर, जयपुर सारी बड़ी बड़ी रियासतें थी, इसलिए इसका चौथे चरण का जो नाम है वो वृद्ध राजस्थान रखा गया था। अब इसकी जो स्थापना है वो 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को की गई थी, 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। अब सारी रियासतें ऑलमोस्ट मिल गई थी, तो राजस्थान का जो स्वरूप है इस वक्त 30 मार्च को पूरा बना था। तो 30 मार्च को ही हम राजस्थान दिवस मनाते हैं। तो कब मनाते हैं राजस्थान दिवस? एग्जाम में पूछा भी जाता है राजस्थान दिवस कब है, तो 30 मार्च को राजस्थान दिवस मनाते हैं। अब बात आई राजधानी किसको बनाया जाए, तो हनुमंत सिंह ने बोला जोधपुर को बनाया जाए, एक अच्छी जगह जोधपुर ही है। लेकिन जयपुर वाले की शर्त भी थी कि जयपुर को, मानसिंह की शर्त थी कि जयपुर को राजधानी बनाया जाए। दोनों को प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक समिति का गठन किया गया। उस समिति का जो नाम था वो था सत्यनारायण राव समिति। इस समिति का बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी भी जाती है। क्या नाम है इसका? सत्यनारायण राव समिति, सत्यनारायण राव समिति। इस समिति ने कहा कि जयपुर राजधानी बनेगी, जोधपुर नहीं बनेगी, क्योंकि जयपुर जोधपुर के अंदर एक तो पानी नहीं था, पानी की कमी थी, सब प्यासे मर जाते, इसलिए राजधानी नहीं बना सकते थे। तो जोधपुर को नहीं बनाया गया, जयपुर को बनाया गया। जोधपुर और जयपुर थी वो दिल्ली के नज़दीक भी पड़ती थी, इसलिए इसको जयपुर को ज़्यादा प्रीफर किया गया राजधानी बनाने के लिए। तो सत्यनारायण सत्यनारायण राव समिति ने कहा कि जयपुर को राजधानी बनाया जाएगा। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है किस समिति के सिफारिश पर जयपुर को राजधानी बनाया गया, तो सत्यनारायण राव समिति की सिफारिश पर।
अब इसके अंदर कौन कौन सी रियासतें मिली, तो संयुक्त राजस्थान में जितनी भी रियासतें मिली हुई थी वो प्लस ये चार, जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर। कौन कौन सी? Jaipur, Jodhpur, Jaisalmer, Bikaner. Triple J B, J J B से भी याद रख सकते हो। तो ये मिली और वृहद राजस्थान का निर्माण किया। इसका उद्घाटन खुद सरदार सरदार वल्लभ भाई पटेल करने आए थे। इतना बड़ा बन रहा है राजस्थान, तो इसका उद्घाटन करने के लिए खुद आए थे वल्लभ भाई पटेल साहब। प्रधानमंत्री इनको हीरालाल शास्त्री जी को बनाया गया था, जो जयपुर के थे, हीरालाल शास्त्री जी। अब महाराज प्रमुख, ये नई पद बनाया गया था क्योंकि राज प्रमुख मान सिंह ने बनने के लिए शर्तें की थी, तो मान सिंह को बनाया गया राज प्रमुख। तो तो अब भूपाल सिंह ने बोला मैं कहाँ जाऊँगा, तो इसको फिर लॉलीपॉप देके बना गया आप महाराज प्रमुख हो, ऐसे पद बना दिया और इनको खुश करने के लिए एक पद बना दिया महाराज प्रमुख। तो महाराज प्रमुख बनाया गया भूपाल सिंह जो उदयपुर के थे। राज प्रमुख बने मानसिंह द्वितीय जो जयपुर के थे, तथा उप राज प्रमुख बने वो थे कोटा के। अब जोधपुर वाले बोले हनुमंत सिंह हमको भी कुछ बनाओ, ऐसे थोड़ी चलेगा। तो उनको राजी करने के लिए बोला कि आप संपूर्ण राजस्थान का न्याय करोगे। इसका मतलब हाई कोर्ट था वो जोधपुर को दिया गया, तो हाई कोर्ट जोधपुर को दिया गया। इस तरह से उदयपुर को दिया गया खनिज विभाग, वहाँ पे चांदी निकलती है ज़्यादा, खनिज ज़्यादा है तो खनिज विभाग उदयपुर को दिया गया। भरतपुर को कृषि विभाग दिया गया इसी तरीके से, तथा बीकानेर को शिक्षा विभाग दिया गया। तो कोटा के अंदर वन ज़्यादा है तो कोटा को दिया गया वन विभाग। तो इस तरीके से सबको विभाग देके मतलब इस सबका महत्व बनाए रहे रियासतों का, इसलिए अलग अलग विभाग दिए गए थे। ये था चौथा चरण। अब पढ़ते हैं पांचवा चरण। पांचवा चरण का जो नाम है वो है संयुक्त वृद्ध राजस्थान। नाम क्यों रखा गया अब आप देखते हैं। इसकी जो स्थापना है वो पंद्रह मई उन्नीस सौ उनपचास को की गई थी। इस, इसकी स्थापना कब की गई थी? पंद्रह मार्च सॉरी पंद्रह मई उन्नीस सौ उनपचास को। कब की गई थी? पंद्रह मई उन्नीस सौ उनपचास को। इसकी जो राजधानी है वो जयपुर को बनाया गया, वही पहले की तरह जयपुर इसकी राजधानी थी। इसमें सिर्फ कुछ नहीं किया गया, इसके अंदर सिर्फ जो वृद्ध राजस्थान था जो अलग पड़ा था तथा मत्स्य संघ जो अलग पड़ा था, इन दोनों को क्या कर दिया गया, मिला दिया गया। तो वृद्ध राजस्थान प्लस मत्स्य संघ को मिला के पांचवें चरण बनाया गया। तथा ये जो मिलाया गया इसकी जो एक समिति थी कि शंकर देवराय समिति की सिफारिश पर वृद्ध राजस्थान प्लस मत्स्य संघ मिलाया गया। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है किस समिति की सिफारिश पर वृद्ध राजस्थान तथा मत्स्य संघ को मिलाया गया, तो वो थे शंकर देव राय समिति, इनकी कहने पर इन दोनों को मिलाया गया था। अब जो प्रधानमंत्री का पद था उसको कर दिया गया खत्म, उसकी जगह पर नया पद लाया गया था, वो था मुख्यमंत्री का पद। तो प्रथम जो मुख्यमंत्री बने थे वो थे हीरालाल शास्त्री। चुनाव हुए नहीं थे तो ये मनोनीत थे, बिना चुनाव के लिए बनाए गए थे। तो पहले मनोनीत मुख्यमंत्री थे हीरालाल शास्त्री, जो एग्जाम में पूछा जाता है राजस्थान के पहले मनोनीत मुख्यमंत्री कौन थे? हीरालाल शास्त्री जी। जो राज प्रमुख थे वही पहले की तरह मानसिंह द्वितीय को बनाया गया था, बाकी सारे पद वैसे ही थे।
तो ये था पांचवा चरण। अब लेते हैं छठा चरण। छठे चरण का जो नाम है वो राजस्थान संघ। अब राजस्थान बनने के बाद राजस्थान के जो नेता थे, जनता थी, वो सिरोही जो गुजरात के अंदर मिल गया था उसको राजस्थान या वृहद राजस्थान के अंदर मिलाने की मांग करने लगे। लेकिन जो वल्लभ भाई पटेल साहब थे वो इनके विरोध में थे, क्योंकि पटेल साहब खुद गुजरात के थे और सिरोही को वो अपने अंदर मिलाना चाहते थे। इसलिए जनता ने काफ़ी विरोध भी किया, क्योंकि जनता ने कहा कि जो हमारे गोकुल भाई भट्ट है, जो राज, जिनको राजस्थान का गांधी भी कहते हैं, वो सिरोही के थे मुख्य थे, तो वो सिरोही के थे तो वो कहाँ पे चले जाएंगे? गुजरात में। तो राजस्थान वालों को क्या चाहिए थे? गोकुल भाई भट्ट। तो इसके लिए पटेल साहब ने अपना दिमाग लगाया तथा पूरे सिरोही को दो भागों में बांट दिया। जो गोकुल भाई भट्ट थे इनका गांव था हातल, हातल को तो दे दिया राजस्थान के अंदर, तथा आबू तथा देलवाड़ा को छोड़कर पूरे जो सिरोही था वो किस में मिला दिया था? राजस्थान के अंदर। उसमें आबू तथा देलवाड़ा को अलग रख लिया था अपने पास, गुजरात के अंदर मिला दिया तथा पूरे बाकी सिरोही को किसके अंदर मिला दिया था? राजस्थान के अंदर। इसका विरोध की भी गया जनता ने, नेहरू जी से भी बात की तो नेहरू जी ने बोला पटेल साहब को आप ऐसे गलत किया आपने राजस्थान वालों के साथ। तो पटेल साहब ने बोला कि राजस्थान वालों को गोकुल भाई भट्ट चाहिए था, मैंने उनको दे दिया है। तो छठे चरण के अंदर सिर्फ यही हुआ। इसकी जो स्थापना हुई थी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हुई थी, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। इसी दिन भारत का संविधान लागू हुआ था, उसी दिन छठा चरण बना था। इसकी राजधानी थी जयपुर थी। अब इसमें कौन कौन सी रियासतें मिलती? सिरोही के सिरोही मिला था पूरा, आबू तथा देलवाड़ा को छोड़कर पूरा सिरोही इसके अंदर मिलाया गया था। मुख्यमंत्री वही हीरालाल शास्त्री जी, तो राज प्रमुख थे वो थे मानसिंह द्वितीय। और इसी जब संविधान लागू हुआ तो संविधान के अंदर राजस्थान वर्ड था उसका उल्लेख हुआ था पहली बार, तथा राजस्थान विधिवत रूप से नाम दिया गया था राजस्थान को। तो वो कौन से छठे चरण के अंदर दिया गया था, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। अब लेते हैं सातवां चरण। सातवां चरण का जो नाम है आधुनिक राजस्थान या राजस्थान भी कहते हैं। इसकी जो स्थापना हुई वो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में हुई। इसकी स्थापना कब हुई? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन के अंदर हुई थी। इसकी जो राजधानी थी वही जयपुर। अब राजधानी सब में जयपुर ही रहेगी, चेंज नहीं होगी, तो राजधानी थी जयपुर। अब इसके अंदर मिलने वाली रियासतें, जो सातवां चरण हुआ था इससे इससे पहले पटेल साहब जो थे उनका देहांत हो गया था। तो पूरे भारत का जो ekkikarn, तो राजस्थान का ekkikarn था उसमें पटेल साहब ने कर गया, मतलब जो वल्लभ भाई पटेल थे उन्होंने किया था। तो उनके मरने के बाद पूरे भारत के अंदर हलचल होने लगी थी, सब मतलब उनका जो ekkikarn किया था उसका विरोध करने लगे, उन्होंने गलत किया पूरा ekkikarn, हम वापस से ekkikarn किया जाना चाहिए, ऐसी मांगे होने लगी, दंगे होने लगे थे अलग अलग जगह पे। तो उसके लिए वापस एक आयोग बनाया गया था, फजल आयोग।
उस आयोग की सिफारिश पर सिरोही, उन्होंने बोला कि जो राजस्थान के साथ गलत किया है, सिरोही का जो माउंट आबू था, देलवाड़ा थे, वो राजस्थान के अंदर ही होने चाहिए। तो उनकी सिफारिश पर वापस सिरोही का जो आबू तथा देलवाड़ा भाग था वो राजस्थान के अंदर मिलाया गया तथा अजमेर मेवाड़ जो केंद्र शासित प्रदेश था उसको भी मिलाया गया तथा मध्य प्रदेश का सुनील टप्पा क्षेत्र वो तो अपने राजस्थान के अंदर मिलाया गया तथा झालावाड़ा का सिरोज क्षेत्र वो मध्य प्रदेश को दे दिया गया था। ये दो एक्सचेंज किए थे, सिरोज तथा सुनील टप्पा। सुनील टप्पा राजस्थान के अंदर मिलाया तथा सिरोज मध्य प्रदेश के अंदर मिलाया गया था तथा अजमेर मेरवाड़ा तथा आबू देलवाड़ा जो पहले ले लिए थे पटेल साहब ने, वो वापस इसके अंदर मिला लिए गए थे। अब यहाँ का जो मुख्यमंत्री थे वो थे, चुनाव हो गए थे तथा मोहनलाल सुखाड़िया अच्छे मतों से जीत गए थे, वो पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री बने। तो पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन से थे? मोहनलाल सुखड़िया सुखाड़िया। अब राज प्रमुख के पद की जगह नया पद आ गया राजपाल, राज्यपाल। तो पहले जो राज्यपाल थे अपने वो थे गुरुमुख नियाल सिंह। जो राजस्थान के पहले राज्यपाल बने वो थे गुरुमुख नियाल सिंह। इनको जो शपथ दिलाई थी वो मानसिंह जी ने दिलाई थी, जो जयपुर के राजा थे, तो उनको शपथ मानसिंह जी ने दिलाई थी। तो पहले राज्यपाल कौन थे? गुरुमुख नियाल सिंह। सातवें संशोधन द्वारा राज्यों की जो एबीसी श्रेणियां थी अलग अलग, उनको समाप्त कर दिया गया था, कोई भी श्रेणी नहीं रखी गई थी। तो इस तरीके से पूरा राजस्थान का एकीकरण हुआ है, सात चरणों के अंदर हुआ है पूरा एकीकरण। उसके बाद कुछ जानकारी फैक्ट्स पढ़ते हैं, उनको आपको याद रखना है। क्षेत्रफल की, इसके बाद आपको कुछ फैक्ट्स याद रखने हैं, उसमें से देखने हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत थी वो थी जोधपुर। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत थी जोधपुर। अब क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटी रियासत थी वो थी शाहपुरा। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत थी वो थी जयपुर। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत कौन सी थी? जयपुर। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटी रियासत थी वो थी शाहपुरा। छोटी में दोनों एक ही है, शाहपुरा। सबसे प्राचीन रियासत थी मेवाड़ या उदयपुर रियासत, सबसे प्राचीन रियासत में से एक थी। सबसे नवीन व अंतिम रियासत थी झालावाड़ा। झालावाड़ा को अंतिम रियासत थी जो अंग्रेजों के द्वारा बनाई गई थी, एकमात्र रियासत थी जो एकमात्र मुस्लिम रियासत आपको पहले बताया टोंक, जो एकमात्र मुस्लिम रियासत थी। जाटों की जो रियासत थी वो भरतपुर तथा धौलपुर थी। अन्य जितनी भी रियासत थी वो राजपूतों की थी। ये थे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो आपको याद करने हैं। कुछ और फैक्ट्स लेते हैं अब। अब ekkikarn के अंत में शामिल होने रियासत थी सिरोही। सबसे लास्ट में सिरोही मिला था छठे और सातवें चरण के अंदर। सातवें में आबू देलवाड़ा था, छठे में सिरोही का बचा हुआ भाग मिला हुआ था आबू देलवाड़ा को छोड़ के। अब राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में संपन्न हुआ। हमने पढ़ा सातों चरण को अलग अलग पढ़े हैं। एकीकरण बनाने का पूरा श्रेय सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब को जाता है।
ekkikarn का जो प्रारंभ हुआ है वो 18 मार्च को हुआ था, प्रथम चरण था इसका खत्म हुआ है, जो अंतिम था वो 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को पूर्ण हुआ, मतलब इतना लगा। ekkikarn में आठ वर्ष सात माह तथा चौदह दिन लगे हैं। कितने? आठ वर्ष सात माह चौदह दिन। ये आंकड़े बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से याद करने हैं। आठ वर्ष सात माह चौदह दिन। यह आपने बात पहले से पढ़ रखी है। जोधपुर का राजा हनुमंत सिंह जो पाकिस्तान में मिलना चाहते थे, लेकिन वीपी मेनन तथा लॉर्ड माउंटबेटन की चतुराई के बाद इनको मनाया तथा भारत में मिलने भारत में मिलने के लिए राजी किया था इनको। सबसे पहले विलय पत्र पर हस्ताक्षर करने वाले थे नरेश सादुल सिंह थे, बीकानेर के नरेश। स्वतंत्रता से पूर्व तेरह रियासतें थी, तीन ठिकाने थे, नीमराणा, कुशलगढ़ तथा लावा, और एक केंद्र शासित प्रदेश था अजमेर मेरवाड़ा। जो नीमराणा था वो अलवर के अंदर था, कुशलगढ़ था वो बांसवाड़ा के अंदर था तथा लावा था टोंक के अंदर। ये हमने पहले से पढ़ रख पढ़ लिया है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक करें। आगे वाले वीडियोस देखना चाहते हैं तो उसको चैनल को सब्सक्राइब करें। यूट्यूब के नीचे एक बटन दिया हुआ होगा, आप वीडियो देख रहे हो उसके नीचे सब्सक्राइब, उस पर क्लिक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। आप कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करें। और हमारे एक फेसबुक पेज और आईडी बनी हुई है फेसबुक अकेडमी मार्गदर्शन नाम से, तो उसको लाइक करके आप अच्छी जानकारी ले सकते हैं एग्जाम से रिलेटेड। Thank you.